देश का नाम अब India ना हो, सिर्फ भारत हो, इस बात को लेकर चर्चा और विवाद दोनों ही चल रहा है। इंडिया गठबंधन दल ये कह रहा है कि जब से उन्होंने अपने गठबंधन दल का नाम India रखा है तब से बीजेपी की दिक्कतें बढ़ गई है, इसीलिए अब India नाम से उनको समस्या नजर आने लगी है। हमारे साथ बातचीत के लिए आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता Priyanka Kakkar हैं। प्रियंका जी, ये बताइए कि India नाम अगर नहीं रहेगा, सिर्फ भारत रहेगा, तो उसमें हमें आपत्ति क्यों? हमारा देश तो भारत के नाम से ही जाना जाता है।
देखिए, चाहे नाम भारत हो चाहे नाम India हो, किसी भी देशभक्त को दोनों ही नामों से आपत्ति नहीं होगी। हम जिस तरह से अपनी माँ को माँ भी बुला सकते हैं, आई भी बुला सकते हैं, अम्मा भी बुला सकते हैं और मॉम भी बुला सकते हैं, किसी भी नाम से कोई दिक्कत नहीं होगी। दिक्कत ये है कि भाजपा बुरी तरह से बौखला गई है। इंडिया गठबंधन की मीटिंग्स जब से सक्सेसफुल हुई हैं, जब आप देखिए पहली मीटिंग हुई पटना में, तब इन्होंने 9 साल में एनडीए ने पहली बार अपने 40 घटक दलों के साथ मीटिंग की, जो साफ तौर पर दर्शाता है कि प्रधानमंत्री मोदी अब अकेले काफी नहीं है। जब दूसरी मीटिंग हुई इंडिया गठबंधन की बेंगलुरु में, तब जो एलपीजी का प्राइस लगातार 9 सालों में बढ़ ही रहा था, वो पहली बार 9 सालों में 200 रुपया कम हुआ। अब जब तीसरी सक्सेसफुल मीटिंग हो गई मुंबई में, तब से भाजपा के जमीन खिसकी हुई है और उनको बहुत, इसलिए वो India शब्द को ही कॉन्स्टिट्यूशन से खत्म करना चाहते हैं। उनकी हालत ऐसी हो गई है जैसे एक दिया बुझने से पहले फड़फड़ाता है, वही हालत बीजेपी का है।
भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर कहते हैं कि खुद कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ है India that is Bharat, तो आपको संविधान से ही समस्या हो रही है? संविधान में की जो चीज़ें उसी को हम लोग सामने रख रहे हैं, उसको जिसकी समझ नहीं है वो ऐसी बातें करेगा कि हम India को हटा रहे हैं और भारत रख रहे हैं।
देखिए, आ, ये जो अटकलें लगाए जा रहे थे, जो कंट्रोवर्सी क्रिएट जा रही थी, जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही थी, आप देखेंगे कि सारे भाजपा के मंत्री और मिनिस्टर जिम्मेदार थे। जब 5 दिन का एक स्पेशल सत्र कॉल किया गया जिसके बारे किसी को जानकारी नहीं है, ना आपको ना मुझको ना भाजपा के किसी सांसद को कि किस लिए बुलाया गया है, वो पहले बताए कि वन नेशन वन इलेक्शन की बात होगी, फिर उन्होंने एक शगुफा छोड़ा कि विमेन रिजर्वेशन बिल के ऊपर बात होगी, ये तीसरा शगुफा उन्होंने क्रिएट करने की कोशिश की। आप बता दीजिए किस बात पे स्पेशल सत्र है, इतनी आपको इतना डार्क में क्यों रखना है सबको, सार्वजनिक कीजिए।
आपके सांसद हैं राघव चड्ढा और कोऑर्डिनेशन कमेटी जो इंडिया गठबंधन की है उसके सदस्य भी हैं, वो उन्होंने कल ट्वीट करके लिखा कि हम अगली बैठक में आ, India नाम हटा के भारत भी रख सकते हैं, तो फिर बीजेपी क्या करेगी? अरविंद केजरीवाल भी कह रहे हैं कि अगर हम लोग भारत नाम रख देंगे तो क्या देश का नाम बदल कर बीजेपी, बीजेपी रख देगी? तो आप क्या आप इस दिशा में चल रहे हैं कि गठबंधन का नाम भी बदल के भारत कर दिया जाए ताकि बीजेपी की मुश्किलें और बढ़ जाए?
नहीं, देखिए, हम ये दिखाना चाह रहे हैं कि भाजपा कितनी बुरी तरह बौखलाई हुई है इस इंडिया गठबंधन के नाम से ही कि कभी कॉन्स्टिट्यूशन से मिटाने की बात करते हैं इंडिया शब्द को, कभी ऐसे अटकलें लगाते हैं उनके मिनिस्टर। तो हम इतना ही कह रहे थे कि अगर कल को इंडिया गठबंधन अपना नाम बदलकर भारत कर दे तो हो सकता है भाजपा इतनी, क्योंकि वो इतना डरी हुई है, हो सकता है वो भारत का नाम बदल के बीजेपी कर देंगे क्या? ये क्वेश्चन था।
क्या ऐसा होने भी वाला है या ये सिर्फ ये भी इस तरफ से अटकलें ही?
ये इसका इंतजार करते हैं अब अगली मीटिंग तक का, उसके बाद देखते हैं।
धन्यवाद बातचीत के लिए। तो Priyanka Kakkar सीधे तौर पर यह कह रही हैं कि इंडिया नाम से दिक्कत बीजेपी की इसलिए बड़ी है क्योंकि उन्होंने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रखा। ऐसे में अगर कल को अपने गठबंधन का नाम भारत रख देते हैं तो क्या बीजेपी भारत नाम से भी परेशानी में आ जाएगी और भारत देश का नाम भारत से बदलकर बीजेपी रख सकती है। कैमरामैन मनीष उनियाल के साथ दीपक सिंह रावत, ABP news, दिल्ली।